सो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। फाइनली vivo की तरफ से अब इस चीज़ को ऑफिशियली टीज कर दिया गया है कि अपनी T three Lite को नेक्स्ट मंथ के स्टार्ट में ही इंडिया की मार्केट में लॉन्च कर रहे हैं। ये फ़ोन आपको पाकिस्तान की मार्केट में भी देखने को मिलेगा। अब इंडिया की मार्केट में ये फ़ोन आपको दस से बारह हज़ार की कीमत में देखने को मिल सकता है, जबकि सेम फ़ोन पाकिस्तान की मार्केट में vivo पच्चीस से तीस हज़ार की कीमत के अंदर लॉन्च कर सकता है। पाकिस्तान की मार्केट में vivo इस फ़ोन को कब तक लॉन्च करेगा एंड किन स्पेसिफिकेशंस के साथ लॉन्च करेगा, आज की इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को इन्हीं सब चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को लाजमी शेयर कर लें। सबसे पहले आप लोग इस फोन के डिस्प्ले को देखें। आपको इस फोन में six point five six inches का स्क्रीन साइज मिल जाता है डिस्प्ले का, जिसमें seven twenty p pixel resolution वाला एक एच डी प्लस वाला डिस्प्ले लगाया गया है, जो कि I P S L C D screen के साथ आता है। फोन में आपको नाइंटी हर्ट्ज का हाई refresh rate भी मिल जाता है और जो स्क्रीन डिज़ाइन मिलता है फ़ोन का वो वाटर ड्रॉप नोच वाला है, एक पुराना अगली सा डिज़ाइन है। अब क्योंकि ये फ़ोन vivo की तरफ से आ रहा है और पच्चीस से तीस हज़ार की प्राइस के अंदर लॉन्च किया जाने वाला है, इसी वजह से इसके अंदर इतनी ज़्यादा चीज़ों के ऊपर फोकस नहीं किया गया। vivo इसके अंदर कुछ टफ कॉम्पिटिशन ही प्रोवाइड करता है बाकी कंपनीज को, जैसे बाकी कंपनीज आप लोगों को प्रोवाइड करी। इवन इस प्राइस कैटेगरी के अंदर सैमसंग के अभी आप आप लोगों को ए जीरो फाइव देखने को मिल जाती है और भी दूसरे ब्रांड की तरफ से इनके काफ़ी ज़्यादा फ़ोन देखने को मिल जाते हैं, जो कि इस Smartphone से डिस्प्ले वाइज काफ़ी बेहतर ऑप्शन आप लोगों को प्रोवाइड कर देते हैं। एक तो इसमें टेन एटी पी resolution वाला डिस्प्ले नहीं दिया गया, दूसरा इस फोन के अंदर आप लोगों को बड़े बड़े चिन बार्स देखने को मिल रहे हैं, बेजल्स देखने को मिल रहे हैं। तो डिस्प्ले वाइज मुझे फ़ोन ये अभी तक तो इतना कोई पसंद नहीं आ रहा। बाकी जब फ़ोन लॉन्च होगा तो हम इसको चेक करके देख लेंगे ये डिस्प्ले कैसा प्रोवाइड किया vivo ने अपने इस फ़ोन के अंदर। खैर आगे मूव ऑन हो तो Smartphone के साइड्स पर आपको प्लास्टिक का फ्रेम मिल जाता है। ये phone side mounted fingerprint scanner के सपोर्ट के साथ आता है। वहीं बैक लुक डिज़ाइन देख सकते हैं, vivo ने अपने जो पहले फ़ोन के अंदर डिज़ाइन प्रोवाइड किया है कुछ उसी तरह का आप लोगों को तर्ज वाला डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। बैक पे मिलते हैं आपको dual cameras middle, main camera fifty megapixel का मिलता है जो कि वाइड का है, एंड प्राइमरी कैमरा आप लोगों को टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर का मिलता है। इसी तरह इस फोन में जो सेल्फी शूटर मिलता है आपको आपको फ्रंट साइड पे वो एट मेगापिक्सल का है। अब इस फोन के अंदर आप लोगों को कैसी कैमरा क्वालिटी देखने को मिलेगी वो जब फोन लॉन्च होगा हम इसको चेक करेंगे डिटेल में, तो आप लोगों को गाइड कर देंगे कि फोन के अंदर कैसी कैमरा क्वालिटी आप लोगों को देखने को मिलती है। रैम और रोम वेरिएंट में अभी तक सिर्फ ये कंफर्मेशन है कि आपको इसका एक ही वेरिएंट मिलेगा, जिसमें आप लोगों को vivo ने सिक्स जी बी की रैम प्रोवाइड की है एंड साथ one twenty eight G B की storage प्रोवाइड की है। एंड साथ ये भी कंफर्मेशन आ रही है कि इस फोन में आप लोगों को ई डबल एम सी एक पुरानी storage फाइव पॉइंट वन की सपोर्ट देखने को मिल जाएगी। एंड इसी के साथ आप लोगों को इस फोन में MediaTek का Dimensity sixty three hundred का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। फोन में आप लोगों को Android फोर्टीन की सपोर्ट मिल जाएगी, साथ vivo के फन टच ओ एस का भी आपको फोर्टीन वर्जन देखने को मिल जाएगा जो कि करंटली अभी लेटेस्ट सीन का चल रहा है। आपको फोन में मिलती है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, साथ आप लोगों को फिफ्टीन what की फास्ट वायरलेस चार्जिंग की सपोर्ट भी मिल जाती है। सो ये कुछ स्पेसिफिकेशन थी vivo के इस T three Lite की। आप लोगों को स्पेसिफिकेशंस कैसी लगी और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि अगर ये फोन पच्चीस हजार की प्राइस में भी आता है तो क्या आप लोगों को स्पेसिफिकेशंस कैसी लगी और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मैं लेना पसंद करेंगे या फिर आप लोग इसको किस प्राइस के ऊपर एक डिजर्विंग फ़ोन समझते हैं। कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। आज की वीडियो के अंदर इतना ही था, मिलते हैं आपसे किसी और नई वीडियो के अंदर।
Just wanna be carefree lately.